Hi everyone, आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे LVH के बारे में, यानी Left ventricular Hypertrophy क्या होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इससे क्या-क्या दिक्कत हो सकती है और इसको कैसे treatment कर सकते हैं, क्या LVH को अपन रिग्रेस कर सकते हैं। Left ventricular hypertrophy एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हार्ट का जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसका मास बढ़ जाता है, या यूँ कहें कि हार्ट बड़ा हो जाता है। इसके दो कारण रहते हैं, जैसे एक रहता है कि हार्ट में लगातार ज़्यादा प्रेशर बने रहना, जिसके कारण हार्ट की जो वाल रहती हैं उसकी थिकनेस बढ़ जाती है, जिसको प्रेशर ओवरलोड कहते हैं। दूसरी कंडीशन ये रहती है हार्ट में लगातार ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा आना, तो उसके कारण हार्ट की जो वाल है वो तो मोटी नहीं होगी, लेकिन जो स्पेस है, कैविटी है अंदर की, वो ज़्यादा होती जाएगी, तो जिसको volume overload condition बोलते हैं। LVH 15 से 20% जनरल पॉपुलेशन में पाया जाता है और इसके कारण की बात करें तो 2/3 केस में इसका कारण रहता है Hypertension. बाकी कारण जैसे aortic stenosis, coarctation of aorta या volume overload condition है, जैसे mitral regurgitation है, aortic regurgitation है, ventricular septal defect है। इसके अलावा जैसे हार्ट के मसल्स की कुछ जेनेटिक कंडीशन रहती हैं, जैसे Hypertropic Cardiomyopathy है, उसमें भी LVH हो जाता है। या फिर कुछ एथलीट रहते हैं, हैवी एक्सरसाइज करते हैं, उनमें physiological LVH हो जाता है। या हार्ट की मसल्स में कुछ टिश्यू डिपॉजिट हो जाते हैं, जैसे amyloidosis है, fabry disease है, जिसमें भी LVH हो जाता है। अब symptoms की बात करें तो LVH का लंबे टाइम तक कुछ पता नहीं चलता है। यदि LVH है तो भी अपने को कोई सिम्टम नहीं आएंगे, लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलेगा LVH की सीवियरिटी बढ़ती जाएगी, तो पेशेंट्स को फिर सांस लेने में दिक्कत होना, छाती में दर्द होना, palpitations होना यानी उसको धड़कन फील होना, डिजीनेस या चक्कर आना, या फिर उसको थकान महसूस होना, ये सब सिम्टम हो सकते हैं। और ये जैसे ही पेशेंट एक्सरसाइज करेगा, कुछ वर्क करेगा, तो ये ज़्यादा होएंगे। LVH को डायग्नोस कैसे कर सकते हैं? इसको डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले ecg करवाते हैं, जो कि एक बहुत ही सिंपल और इजीली अवेलेबल टेस्ट है। तो ecg में जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स होते हैं काफ़ी बड़े-बड़े दिखाई देंगे। दूसरा टू डी echocardiogrphy कर सकते हैं, जिसमें LVH का भी पता चल जाता है और उसकी ईटियोलॉजी क्या है, जैसे भाई Hypertension के कारण है, एरोटिक वाल के कारण है या Hypertropic Cardiomyopathy है, तो उनको भी अपन पहचान सकते हैं। तीसरा टेस्ट है जो कि cardiac MRI है। यदि इस ecg और इको से पता नहीं चल रहा है तो cardiac MRI भी करवा सकते हैं। Diagnosis करने के बाद में उसको ट्रीट कैसे करें, तो LVH को ट्रीट करने के लिए आपको आ, सबसे पहले अपना बेसिक लाइफस्टाइल चेंज करना है, डाइट मॉडिफिकेशन करना है। इसके बाद में अपन कुछ मेडिसिन्स और सर्जरी से इसको ट्रीट कर सकते हैं। LVH को ट्रीट करने के लिए अपन etiology वाइज उसको ट्रीट करेंगे। जैसे सबसे पहले है Hypertension. यदि Hypertension के कारण LVH है तो अपन Hypertension को कम करने की मेडिसिन देंगे, जिसमें एसी इनहिबिटर, ARB और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर और थायराइड डायरेटिक्स यूज करते हैं, जो कि अपना बीपी भी कम करते हैं और LVH को रिग्रेस भी करते हैं। दूसरी कंडीशन है एरोटिक स्टेनोसिस। यदि एरोटिक वाल की प्रॉब्लम है तो वाल की सर्जरी करते हैं, जिससे डिजीज़ प्रोग्रेशन को रोका जा सकता है। तीसरी कंडीशन रहती है hypertrophic cardiomyopathy. Hypertrophic cardiomyopathy genetic disease है, जिसमें एलवी की कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है और स्पेस कम हो जाता है केविटी का। तो इसको कम करने के लिए अपन बीटा ब्लॉकर और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर देते हैं, जो कि हार्ट रेट को कम करते हैं, इसकी कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी कम करते हैं और एलवी फीलिंग को अच्छी कर देते हैं, जिससे सिम्टम में काफ़ी आराम मिल जाता है। चौथी कंडीशन है एथलेटिक्स या physiological LVH है, तो उसमें आपको कोई स्पेसिफिक treatment की ज़रूरत नहीं रहती। यदि तीन से छः महीने तक अपन एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो वो अपने आप रिग्रेस हो जाता है। अब यदि LVH को अपन ट्रीट नहीं करते हैं और लंबे टाइम तक ये बने रहता है तो अपने अंदर कुछ सीरियस कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं, जैसे आगे जाके हार्ट फेलियर होना, सडन कार्डियक डेथ होना, कई प्रकार के एरिथमिया हो सकते हैं, जिसमें एट्रियल फिब्रिलेशन एक कॉमन है। तो LVH को डायग्नोज करना और उसको ट्रीट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि आगे चल के इसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं हो। Thanks.